नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
jslps में एक हज़ार पदों पर वैकेंसी, झारखंड से मैट्रिक इंटर अनिवार्य। Jharkhand state livelihood promotion society में एक हज़ार से अधिक पदों पर नियुक्ति होगी। बता दें, संविदा पर नियुक्ति के लिए विज्ञापन जारी किया गया है। सभी पदों पर बहाली नई नियमावली के तहत होगी। इसके तहत जिला समन्वयक व फील्ड थीमेट्रिक कोऑर्डिनेटर के करीब 818 पदों में बहाली होनी है। वहीं राष्ट्रीय आजीविका मिशन के तहत प्रखंड इकाइयों में भी 218 पदों पर नियुक्ति की जाएगी। आवेदन का विज्ञापन jslps की वेबसाइट पर होगी। बता दें, नियुक्ति के लिए एक एचआर कंपनी का भी चयन हुआ है। नियुक्ति में सामान्य कोटि के अभ्यर्थी के लिए झारखंड से ही मैट्रिक इंटर पास होना अनिवार्य किया गया है। इसके अलावा उन्हें स्थानीय रीति रिवाज और भाषा का ज्ञान होना चाहिए। अर्हता नहीं होने पर उनके आवेदन अस्वीकृत कर दिए जाएंगे। झारखंड में 9 और 10 जनवरी को बारिश। झारखंड में आगामी 9 जनवरी को बारिश हो सकती है। यह बारिश अगले दिन 10 जनवरी को भी जारी रह सकती है। बता दें, मौसम विभाग ने राज्य के कुछ इलाकों में हल्के से मध्य दर्जे की बारिश की संभावना जताई है। वहीं जनवरी माह में ठंड का असर लंबे समय तक रहने का अनुमान है। बताया गया है कि 6 जनवरी को राजस्थान के पास एक पश्चिमी विक्षोभ बन रहा है। इसका असर 8 जनवरी से झारखंड में दिखने लगेगा, जिससे 9 और 10 जनवरी को बारिश हो सकती है। इसके कारण न्यूनतम तापमान कम होगा, लेकिन अधिकतम तापमान भी गिर जाएगा। सरकारी स्कूल के विद्यार्थियों को laptop देगी झारखंड सरकार। झारखंड सरकार नौवीं कक्षा में पढ़ने वाले सरकारी स्कूलों के सभी विद्यार्थियों को laptop देगी। कोरोना के कारण स्कूलों के बंद रहने के कारण स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने इसका प्रस्ताव राज्य सरकार को दिया है, ताकि वे बेहतर ढंग से ऑनलाइन पढ़ाई कर सकें। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से मुलाकात कर इस प्रस्ताव पर सहमति देने का अनुरोध किया, जिसे मुख्यमंत्री ने स्वीकार कर लिया है। बता दें, शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने झारखंड एकेडमिक काउंसिल के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष की नियुक्ति को लेकर भी मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के साथ चर्चा की। उन्होंने रांची विश्वविद्यालय के पूर्व परीक्षा नियंत्रक डॉक्टर अनिल कुमार महतो को झारखंड एकेडमिक काउंसिल के अध्यक्ष तथा डॉक्टर विनोद सिंह को उपाध्यक्ष नियुक्त करने की मांग की है। ऐसे में हमें आप बताएं कि क्या सिर्फ नौवीं कक्षा के छात्र को laptop देने से ऑनलाइन पढ़ाई में बाधा नहीं होगी, या फिर आठवीं, नौवीं, दसवीं और बारहवीं के सभी छात्रों को laptop देना चाहिए। हमें आप कमेंट बॉक्स में अपना सुझाव अवश्य दें। टीकाकरण को सफल बनाने के लिए स्कूल खोलना आवश्यक। पासवा private school and children welfare association पासवा के प्रदेश पदाधिकारियों और जिला अध्यक्षों की बैठक बुधवार को रांची में प्रदेश अध्यक्ष आलोक कुमार दुबे की अध्यक्षता में हुई। इसमें कहा गया कि 15 से 18 वर्ष तक के बच्चों का कोविड 19 टीकाकरण को सफल बनाना है तो यह अभियान विद्यालय को खोले बगैर संभव नहीं होगा।
आलोक कुमार दुबे ने बैठक में कहा कि संगठन राज्य में संचालित सैंतालीस हजार प्राइवेट स्कूलों की ओर से टीकाकरण अभियान को शत प्रतिशत सफल बनाने के लिए तैयार है। उन्होंने कहा कि जब स्कूली बच्चे शिक्षकों से प्रेरित होकर टीका लेंगे तो कई भ्रांतियों के कारण या संक्रमण की गंभीरता को अनदेखी करने वाले उनके अभिभावक भी टीका लेने के लिए प्रेरित होंगे। विशेष शिक्षकों ने झारखंड शिक्षा परियोजना का घेराव किया। प्रशिक्षित विशेष शिक्षक संघ की ओर से झारखंड शिक्षा परियोजना के समक्ष बुधवार को विरोध प्रदर्शन किया गया। साथ ही शिक्षा प्रधान सचिव व शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो से भी मिलकर नियुक्ति प्रक्रिया में हो रही अनियमितताओं के विषय में अवगत कराया गया। संघ का आरोप है कि झारखंड शिक्षा परियोजना के अंतर्गत संचालित समग्र शिक्षा के तहत 300 विशेष शिक्षक, फिजियोथेरेपिस्ट, स्पीच थेरेपिस्ट, ऑडियोलॉजिस्ट की नियुक्ति के लिए आउटसोर्सिंग कंपनी जेएमडी को अधिकृत किया गया, जो नियुक्ति के नाम पर लाखों रुपए की वसूली कर रही है। पाकुड़ सड़क हादसे पर राष्ट्रपति समेत पीएम सीएम ने जताया दुख, मृतक के आश्रितों और घायलों को मुआवजे की घोषणा। झारखंड के पाकुड़ में बुधवार को भीषण सड़क दुर्घटना पर राष्ट्रपति समेत पीएम नरेंद्र मोदी और सीएम हेमंत सोरेन ने गहरा दुख जताया है। बता दें, पीएम सीएम ने मृतकों के आत्मा की शांति की ईश्वर से कामना की, वहीं घायलों के जल्द स्वस्थ होने की दुआ भी की है। बता दें, इस दौरान पीएम मोदी ने प्रधानमंत्री राष्ट्रीय आपदा राहत कोष के तहत मृतकों के परिजनों को दो दो लाख और घायलों को पचास हजार रुपये मुआवजा के तौर पर देने की घोषणा की। वहीं सीएम हेमंत सोरेन ने मृतक के परिजनों को एक एक लाख रुपए देने की घोषणा की है। बता दें, पाकुड़ झारखंड में लिट्टीपाड़ा आमड़ापाड़ा मार्ग पर हुई सड़क दुर्घटना में कई लोगों की मृत्यु का समाचार अत्यंत दुखद है। बढ़ते संक्रमण को लेकर गंभीर दिखे मंत्री आलमगीर आलम, मास्क पहनने की अपील की। झारखंड में बढ़ते कोरोना संक्रमण की संख्या को लेकर ग्रामीण विकास मंत्री सह साहेबगंज जिला प्रभारी मंत्री आलमगीर आलम गंभीर दिखे। उन्होंने अधिकारियों के साथ कोरोना की रोकथाम को लेकर साहेबगंज में चल रहे कार्यों की समीक्षा की। इस मौके पर मंत्री ने कोरोना से रोकथाम के लिए दिशा निर्देश दिए। लोगों को कोरोना वैक्सीन के साथ साथ मास्क, सैनिटाइजेशन और सोशल डिस्टेंसिंग को अपनाने पर जोर दिया। वहीं लोगों से कोरोना टेस्ट भी कराने की अपील की। बता दें, ग्रामीण विकास मंत्री श्री आलमगीर आलम ने कहा कि जिला प्रशासन द्वारा पूर्व में संक्रमण से बचाव के कई कार्य किए जा रहे हैं। संभावित तीसरी लहर को देखते हुए जिला प्रशासन अलर्ट नजर आ रहा है। झारखंड में कोरोना के सक्रिय मरीजों की संख्या 9000 के पार। झारखंड में कोरोना संक्रमण की रफ्तार में वृद्धि का क्रम जारी है। बता दें, मंगलवार को राज्य में जहां छब्बीस सौ इक्यासी नए संक्रमित मिले, वहीं बुधवार को भी 2000 से अधिक नए संक्रमित की पहचान हुई है। इसके साथ ही अब राज्य में सक्रिय मरीजों की संख्या बढ़कर 9000 से भी अधिक हो गई। बता दें, रांची में एसएसपी आवास में तैनात कई पुलिसकर्मी भी संक्रमित मिले हैं। वहीं रिम्स में भी कई डॉक्टर और नर्स पॉजिटिव मिले हैं। बुधवार को पूर्वी सिंहभूम में छह सौ अंठावन, बोकारो में 202 और पश्चिमी सिंहभूम में 160, देवघर में 145, रामगढ़ में 143, कोडरमा में 112 नए संक्रमित मिले हैं।
कोचिंग संस्थानों को 50 प्रतिशत क्षमता के साथ खोलने की मांग। कोरोना संक्रमण की तीसरी लहर को देखते हुए प्रदेश में कोचिंग संस्थानों को 50 फीसदी क्षमता के साथ खोलने की अनुमति देने की मांग कोचिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया की ओर से की गई है। बता दें, प्रदेश सचिव रितेश कुमार सिंह ने इस संबंध में कहा है कि पेशे से लगभग डेढ़ लाख जुड़े हुए हैं। कोरोना काल में संस्थान बंद होने से रोजी रोटी की समस्या पैदा हो गया। इसको देखते हुए सरकार से मांग की है कि प्राइवेट शिक्षकों की आर्थिक एवं मानसिक स्थिति से उबरने के लिए सरकार को वित्तीय सहायता के तहत प्रति माह बीस हजार रुपये प्रदान किया जाए। झारखंड में मंगलवार को छब्बीस सौ इक्यासी नए केस मिले हैं, जबकि 216 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। वहीं दो मरीज की मौत भी हुई है। झारखंड में मंगलवार के आंकड़े के अनुसार कुल एक्टिव केस की संख्या छिहत्तर सौ चौरासी है। भारत में पचासी हजार नौ सौ अस्सी नए केस मिले, जबकि अठारह हजार आठ सौ उनसठ मरीज स्वस्थ भी हुए। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या दो लाख सड़सठ हजार पाँच सौ सत्रह है। बता दें, झारखंड की आज की कोरोना अपडेट देखने के लिए संध्या पाँच बजे का न्यूज देखना ना भूले। झारखंड के सात जिलों में अभी नहीं मिलेगी बिजली कटौती से राहत। दामोदर घाटी निगम के कमांड एरिया के सात जिलों कोडरमा, चतरा, हजारीबाग, गिरिडीह, धनबाद, रामगढ़ और बोकारो में बीते दो माह से बिजली की कटौती की जा रही है। बता दें, डीवीसी ने बीते वर्ष छह नवंबर से कटौती आरंभ की है। रोजाना लगभग 300 मेगावाट की कटौती की जा रही है। सामान्य दिनों में डीवीसी कमांड एरिया के जिलों में 600 मेगावाट की आपूर्ति करता है। बता दें, बिजली की कटौती की मुख्य वजह डीवीसी का राज्य बिजली वितरण निगम पर बकाया है। इस मद में अलग अलग राशि की कटौती भी की जा चुकी है। केंद्रीय ऊर्जा मंत्रालय ने राज्य सरकार के आरबीआई खाते से 1400 करोड़ और 712 करोड़ की कटौती की। इसके बावजूद अभी तक बकाये का पूरा भुगतान नहीं हो पाया है। सांसद और विधायकों के खिलाफ लंबित केस तीन माह में निपटाए। झारखंड हाई कोर्ट ने सांसद और विधायकों के खिलाफ एपीएनएलए कोर्ट में लंबित मामलों का जल्द निपटारा करने का निर्देश दिया है। जिन मामलों में गवाही पूरी कर ली गई है और मामला बहस के स्टेज पर है, उन मामलों का निष्पादन तीन माह में करने का निर्देश दिया है। आदिवासी मूलवासी संगठनों की बैठक में सात सूत्री प्रस्ताव पारित। आदिवासी मूलवासी सामाजिक संगठनों की संयुक्त बैठक बुधवार को बरियाती में हुई। अध्यक्षता डॉक्टर कर्मा उरांव ने की। इस दौरान सात सूत्री प्रस्ताव पारित किए गए और कहा गया कि स्थानीय नीति को परिभाषित किए बगैर नियुक्ति नियमावली का कोई महत्व नहीं है। स्थानीयता की परिभाषा का आधार सिर्फ मैट्रिक इंटरमीडिएट परीक्षा पास नहीं हो सकता। पूर्व की रघुवर सरकार द्वारा बाहरियों को नियोजन में शामिल करने के लिए उक्त प्रावधान लागू किए गए थे। बैठक में चर्चा हुई कि नियुक्ति नियमावली में भोजपुरी, मैथिली व अंगिका को राज्य की मूल भाषा परिवार की नहीं है, उन्हें सरकार विलोपित करे।
रांची एसएसपी कार्यालय में 32 पुलिसकर्मी संक्रमित। राजधानी में महामारी कोरोना वायरस के संक्रमण का मामला बढ़ता जा रहा है। बता दें, पहले से राज्य के सबसे बड़े सरकारी अस्पताल रिम्स समेत कई अन्य निजी अस्पताल के डॉक्टर और पैरामेडिकल कर्मचारी समेत अन्य के संक्रमित होने का सिलसिला जारी है। बता दें, अब रांची के पुलिसकर्मी भी कोरोना वायरस से संक्रमित होने लगे हैं। रांची में कुल 35 पुलिसकर्मी संक्रमित मिले हैं। बता दें, रांची के एसएसपी सुरेंद्र कुमार झा के बरियातू रोड स्थित सरकारी आवास सह कार्यालय के 32 पुलिसकर्मी की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। सिविल कोर्ट में वर्चुअल सुनवाई शुरू। सिविल कोर्ट में बुधवार से वर्चुअल मोड में सुनवाई शुरू हो गई है। बता दें, बढ़ते कोरोना संक्रमण को देखते हुए हाई कोर्ट के आदेश पर फिजिकल कोर्ट को बंद करते हुए वर्चुअल मोड पर सुनवाई शुरू की गई। पहले दिन ऑनलाइन सुनवाई में कई वकीलों को परेशानी का सामना करना पड़ा। उधर झारखंड हाई कोर्ट के आदेश पर होने वाली सुनवाई फिजिकल मोड में ही होगी। इसमें एनटीपीसी के सेफ्टी मैनेजर सागर सिंह मीना से जुड़े रिश्वत मामले समेत अन्य शामिल हैं। गिरफ्तार व्यक्तियों के लिए थाने में बना आइसोलेशन वार्ड। राजधानी में कोरोना वायरस के संक्रमण के बढ़ते मामले के बीच थाना में अब गिरफ्तार किए गए लोगों के लिए आइसोलेशन यूनिट बनाई जा रही है। बता दें, इसकी शुरुआत बुधवार को अरगोड़ा थाना से हुई। अब विभिन्न मामले में गिरफ्तार किए गए आरोपी और पूछताछ के लिए लाए गए लोगों को थाना परिसर में ही बनाए गए आइसोलेशन यूनिट में रखा जाएगा। जेल भेजे जाने से पूर्व आरोपियों की पहले सदर अस्पताल में कोविड जांच कराई जाएगी। रिपोर्ट आने तक उन्हें पृथक आवास में रखा जाएगा। रिपोर्ट निगेटिव आने के बाद ही उन्हें जेल भेजा जाएगा। बिहार झारखंड से गुजरने वाली सात ट्रेनें आठ जनवरी तक रद्द। बिहार झारखंड से गुजरने वाली सात ट्रेनों को आठ तक रद्द कर दिया गया है। राजधानी समेत सत्रह ट्रेनों के मार्ग बदल दिए गए हैं। बता दें, सोनपुर रेल मंडल के हाजीपुर बछवाड़ा दोहरीकरण के अंतर्गत शाहपुर पटोरी और सहदेई बुजुर्ग दोहरीकरण कार्य पूरा हो चुका है। इस रेलखंड पर परिचालन बहाली से पहले signal track linking crossing point सहित सभी तकनीकी कार्यों को अंतिम रूप देने के लिए प्री एनआई और एनआई कार्य प्रारंभ कर दिया गया है। सरजू राय के उठाए गए टी शर्ट ट्रॉफी वितरण अनियमितता मामला फर्जी। विधानसभा की अनागत प्रश्न क्रियान्वयन समिति ने वर्ष 2016 के स्थापना दिवस के मौके पर बच्चों के बीच बांटे गए टी शर्ट और ट्रॉफी में गड़बड़ी के मामले पर विभाग के जवाब पर नाराजगी जताई है। समिति ने विभाग की रिपोर्ट को फर्जी बताया है। इस संबंध में वाणिज्य कर और स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग के साथ शिक्षा परियोजना ने समिति को रिपोर्ट सौंपी थी। बता दें, पिछले महीना समिति ने विभागीय रिपोर्ट का अध्ययन किया और जवाब पर असंतोष जताया है।
रामगढ़ में फटी जमीन, आसपास के घरों में पड़ी दरारें। रामगढ़ के भुरकुंडा में जमीन फट गई, जिससे जमीन का एक बड़ा हिस्सा धंस गया। ये घटना सीसीएल बरका सयाल क्षेत्र में घटी, जिससे आसपास के इलाकों में अफरा तफरी मच गई। हालांकि इस घटना में किसी के जान माल के हानि की नुकसान नहीं मिली है, लेकिन लोगों के अंदर डर जरूर बैठ गया। जानकारी के अनुसार बरका सयाल के नकारी कॉलोनी में बंद खदान का कुछ हिस्सा तेज हवा के साथ धंस गया है। बासुकीनाथ मंदिर में स्पर्श पूजा पर रोक। कोविड संक्रमण के बढ़ते मामलों को देखते हुए बासुकीनाथ मंदिर में स्पर्श पूजा पर बुधवार से रोक लगाने का निर्णय लिया गया। बता दें, मंगलवार को दुमका के एसडीओ महेश्वर महतो ने पंडा समाज के साथ बैठक कर सरकार द्वारा जारी दिशा निर्देशों के आधार पर स्पर्श पूजा पर रोक लगाने की घोषणा की। बुधवार से मंदिर के गर्भगृह में अर्घा सिस्टम से बाबा को जलार्पण होगा। सामाजिक दूरी और अन्य कोविड गाइडलाइन का भी पालन किया जाएगा। झारखंड में नए वोटर्स के तौर पर पुरुषों से अधिक महिलाएं जुड़ी। झारखंड में पुरुषों की तुलना में अधिक नई महिलाएं वोटर्स जुड़ी है। हालांकि राज्य में जनगणना लिंग अनुपात नौ सौ सैंतालीस है। पुरुषों की तुलना में नए महिला वोटर्स के वोटर लिस्ट में जुड़ने से महिला सशक्तिकरण को बढ़ावा मिला। इससे महिलाएं न केवल आर्थिक या सामाजिक तौर पर सशक्त होंगी, बल्कि राजनीतिक अधिकारों और लोकतंत्र को मजबूत करने में भी अपनी अहम भूमिका निभाएंगी। सुरक्षा कारणों का हवाला देकर बाबूलाल मरांडी को चक्रधरपुर में रोका गया। पश्चिमी सिंहभूम के गोइलकेरा में भाजपा के पूर्व विधायक गुरुचरण नायक पर हुए नक्सली हमले के बाद बुधवार को पूर्व सीएम बाबूलाल मरांडी चक्रधरपुर पहुंचे। श्री मरांडी मनोहरपुर जाकर पूर्व विधायक का हालचाल लेना चाहते थे, लेकिन सुरक्षा कारणों का हवाला देकर चक्रधरपुर थाने में ही उन्हें रोक दिया गया। बता दें, इससे नाराज पूर्व सीएम ने ट्वीट कर कहा कि राज्य की डरी हुई सरकार अब लोगों को संवैधानिक अधिकारों से भी रोक रही है। पाकुड़ भीषण सड़क हादसा की होगी जांच, मंत्री आलमगीर। पाकुड़ के करमडीहा गांव के समीप बुधवार की सुबह भीषण सड़क दुर्घटना में 16 लोगों की मौत हो गई, वहीं 30 से अधिक लोग घायल हो गए। बता दें, इस घटना को लेकर पाकुड़ विधायक सह राज्य के ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम ने दुख जताते हुए हादसे की जांच की बात कही। साथ ही इस हादसे में मृतक और घायलों के परिजनों को सांत्वना दिया। हादसा का कारण कोहरा बताया जा रहा है। बता दें कि बुधवार की सुबह पाकुड़ के अमड़ापाड़ा थाना क्षेत्र स्थित करमडीहा गांव के पास यात्री बस और गैस सिलेंडर लदे ट्रक के बीच सीधी टक्कर हो गई। झारखंड एकेडमिक काउंसिल जैक के अध्यक्ष होंगे अनिल महतो। झारखंड एकेडमिक काउंसिल के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष की नियुक्ति की अधिसूचना जारी की जाएगी। बता दें कि शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने कई दिन पूर्व ही डॉक्टर अनिल कुमार महतो को झारखंड एकेडमिक काउंसिल के अध्यक्ष बनाने की घोषणा की थी, लेकिन इस पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की स्वीकृति नहीं मिलने के कारण इसकी अधिसूचना नहीं निकली थी। बताया जाता है कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने उनकी मांग पर अपनी सहमति दे दी है।
वकीलों की पेंशन बढ़ेगी, वकालतनामा की दर भी एक समान होगी। राज्य के वकीलों की पेंशन बढ़ेगी, पेंशन की राशि सात हजार से बढ़ाकर दस हजार की जाएगी। राज्य की सभी अदालतों में वकालतनामा की दर भी एक की जाएगी। बता दें, झारखंड राज्य बार काउंसिल की बैठक में इस पर सहमति बनी और प्रस्ताव पास कर दिया गया। बार काउंसिल के अध्यक्ष राजेंद्र कृष्ण की अध्यक्षता में हुई बैठक में कहा गया कि सभी जिलों की अदालतों में वकालतनामा की राशि अलग अलग है। हाई कोर्ट में एक रुपये का वकालतनामा लगता है, जबकि जिला अदालतों में एक सौ पच्चीस रुपये तक वकालतनामा की दर है। इस कारण पूरे राज्य में एक समान दर की जाएगी। दर तय करने के लिए काउंसिल ने एक उप समिति बनाने का निर्णय लिया है। धन्यवाद। हमें आप कमेंट बॉक्स में बताएं कि क्या सिर्फ नौवीं कक्षा के छात्रों को laptop देना चाहिए या आठवीं, नौवीं, दसवीं और बारहवीं के सभी छात्रों को laptop देना चाहिए। हमें आप अपना फीडबैक कमेंट बॉक्स में अवश्य दें। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करना ना भूलें। Thank you.